हैलो वेल्कम और वेल्कम बाक तो माई चनल दाथी स्टेक लासी एनस आई होप आप सब ठीक होंगे मैं भी ठीक हूँ तो आज मैं आपके साथ हेल्दी ग्रोइंग हैर के लिए एक रेमडी लेकिया है यह बहुती ज्यादा इजी है और यह आप हर शांपू के लिए आप यू ठीक है करे लिए उसका हम पानी में अच्छे से बॉइल करेंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक हमको अच्छे से पानी में इसको बॉइल करना है जब तक यह ग्रीन कलर में कनवर्ट नहीं हो जाता एक पांच मिनिट या पांच या दस मिनिट के लिए बाद आप देख सकते हो कि इसका color change हो चुका है अभी हम इसको बंद करेंगे और इसको थंड़ा होने के लिए छोड़ देंगे ठीके थंड़ा होने के बाद ये कुछ हरे color में आपको पानी दिखने लगेगा आपको एक दूसरे container में इसको shift करना है ताकि curry leaves इसमें ना आए हम को पूरा पानी चाहिए तो यहां पर मैंने एक मग में पानी लिया है इसको आप चाहिए तो बढ़ा भी सकते हो या फिर इतने से पानी में आप इसको शांपू आड़ करके ये beneficial water आप अपने बालों के लिए यूज कर सकते हो मेरे बाल बढ़े है तो इसलिए मैंने यहां दो प्रहुत करेंगे जब तक जागनी आ जाता है उसके बाद आप यह शांपू अ llev अपने शैल पर अपलाई कर सकते हो उसके बाद आपको अच्छ से, जैसे आप नॉर्मली शांपू करते हो वैसे आपको शांपू करना अपने बालों को, ये रेमिडिया आफ वीक में 2-3 बार यूज कर सकते हो, जब भी आप हैर वाश करते हो, इसी तरीके से आपको हैर वाश करना है, करील यूज हमारी बालों क अपने scalp को clean बनाने में help करता है साती हमारी hair की growth को promote करता है और आपके बालों को बहुत ही जाधा लम्बा घना बनाने में आपकी help करता है साती यआपके hair fall को reduce करता है डांड्री का अगर problem है, तो उसको भी ये खतम करने में आपका अगर इच्छी scalp हो तो उसको भी ये reduce करने में आपकी help करेगा I hope ये remedy आपको अच्छी लगी हो अगर लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भुले ऐसी अलग अलगो चोटी वीडियो इसके साथ मैं आप से मिलती रहूंगी तो stay tuned stay healthy stay happy and don't forget to subscribe to my channel and comment down below if you like my video चर्ण मैं मिलती हूं में नेक्स वीडियो में तिल दें टेकर बाबाई